मैं हूं Ramesh bakotra, आप देख रहे हैं आरबी व्लॉग्स यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज की डेट की बात करें तो एक बारह दो हज़ार इक्कीस और टाइम हुआ है अभी शाम के पाँच बजे है। और दोस्तों हम एक new buffalo लाए हैं, देखिए ये पीछे रही वो buffalo और इसका बच्चा। तो दोस्तों हमारी जो पहले वाली buffalo थी वो अभी इस दुनिया में नहीं रही है। तो हमें जब हमने ली थी तब पाँच दिन बाद ही वो बीमार पड़ी थी और इस दुनिया में नहीं रही वो buffalo, और उसका बच्चा रह गया था। तो उसका बच्चा भी अभी है और हमें ऐसा था कि एक buffalo तो हमें रखनी है। तो दोस्तों आज सुबह ही हम दूसरी buffalo लाए हैं। देखिए दोस्तों ये buffalo आज हम सुबह ही लाए हैं। तो दोस्तों इस buffalo को शायद desi buffalo कहते हैं। जो पहले वाली buffalo थी वो बन्नी buffalo थी। तो इस buffalo ने तीन दिन पहले ही ये बच्चा दिया है। तो ये बच्चा तीन दिन का है और ये buffalo हम आज सुबह ही लाए हैं। और पिछली वाली buffalo हमारी नहीं रही, तब से हमें ऐसा था कि एक buffalo तो हमें लेनी है। तो ये buffalo हम लाए हैं दोस्तों, क्योंकि हमें buffalo का शौक़ बहुत था। तो ये buffalo आज ही हम लाए हैं और बहुत अच्छी buffalo है और ये एक desi buffalo है। तो ये buffalo हमें पसंद, हमने तीस पैंतीस buffalo देखी थी, इसमें एक ये हमारे रेट में कंफर्म हुई, तो ये buffalo हमने ले ली है। और ये है इसका बच्चा, और जो हमारी पिछले वाली buffalo थी इसका बच्चा भी है। तो इसका बच्चा यहाँ पर हमने बंधा है, देखिए दोस्तों। तो वो रहा पहली वाली buffalo का बच्चा। तो ये बच्चा अभी गाय का दूध पीकर बड़ा हो रहा है। तो ये बच्चा पच्चीस दिन में तो अभी थोड़ा थोड़ा खाने भी लगा है, अभी सोया हुआ है। तो ये बच्चा पहली वाली buffalo का है हमारी। और इस buffalo को राम भाई अभी खाना खिला रहे हैं। और राम भाई इस buffalo का कितना मिल्क होगा?
આજ એમાં પોણા ચાર લીટર આવ્યું, સાડા ત્રણ પોણા ચાર.
तो अभी इसने बच्चा अभी ही दिया है, तो साढ़े तीन पौने चार लीटर इसका दूध है और धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है दूध इसका, धीरे धीरे बढ़ता जाता है। जब बच्चा दे तब दूध कम होता है, तो पंद्रह दिन बाद पाँच छः लीटर दूध हो जाएगा, इतना इतना हो जाएगा ना, पाँच छः।
પંદર દીમાં આવે પૂરું. હા, એટલું થઈ જાય.
तो पाँच छः लीटर दूध एक टाइम का हो जाएगा, मतलब एक टाइम मतलब सुबह और शाम को दस ग्यारह लीटर के आसपास होने वाला है। उसके बाद तो कैसा खाती है कैसा है सब वैसा रहता है, पर अभी पंद्रह दिन बाद इतना अंदाज है कि रोज़ का दस ग्यारह लीटर दूध करेगी। और जो हमारी पहले वाली buffalo थी बन्नी, उसका मिल्क तो ज़्यादा था, उसका मिल्क शायद पंद्रह सोलह लीटर था पर डे का, पर इसका थोड़ा कम है दोस्तों, क्योंकि वो और ये थोड़ी कम एज की buffalo है और पहले वाली हमारी थी वो थोड़ी ज़्यादा एज की buffalo थी और ये कम एज की buffalo है। और ये रहा इसका बच्चा जो एक मेल buffalo है। देखिए दोस्तों, इस वीडियो को यहाँ पर एंड करते हैं। ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर करना ना भूले, आरबी व्लॉग चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और हमारे मेन चैनल Ramesh bakotra को भी सब्सक्राइब करना ना भूले।